जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 28 अक्टूबर और 29 अक्टूबर 2021 के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की क्या स्थितियां होंगी। वैसे ये दो दो दिन हैं, इन दिनों में ऐसे योग बन रहे हैं जो इस वर्ष के सबसे सर्वश्रेष्ठ योग होने वाले हैं। तो इन सारी चीज़ों के बारे में हम जानेंगे और इनका प्रभाव क्या होगा आपकी दिनचर्या पर, आपके जीवन के प्रत्येक क्षेत्र पर, ये भी हम जानेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो चलिए इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। 28 अक्टूबर का जो दिन है ये अहोई अष्टमी का दिन है। इस दिन संतान की लंबी उम्र के लिए व्रत किया जाता है और इस दिन का जो महत्व है वो और अधिक बढ़ गया है, क्योंकि इस दिन पुष्य नक्षत्र रहेगा और गुरुवार का ये दिन है। गुरुवार के दिन जब भी पुष्य नक्षत्र होता है तो वो सर्वश्रेष्ठ गुरु पुष्य नक्षत्र, गुरु पुष्य योग माना जाता है, जो सभी 27 नक्षत्रों में बहुत ही शुभ योग माना जाता है। और ये शुभ योग खरीदारी करने के लिए सबसे उत्तम, किसी नए कार्य की शुरुआत के लिए सबसे उत्तम होता है। चंद्रमा अपनी राशि कर्क राशि में होंगे। पुष्य योग जब भी पुष्य नक्षत्र होगा तो चंद्रमा अपनी ही राशि में होते हैं। सूर्य तुला राशि में है मंगल के साथ। और इसके अलावा भी इस दिन योगों की भरमार है। सर्वार्थ सिद्धि योग पूरा दिन बनेगा, अमृत सिद्धि योग पूरा दिन बनेगा, रवि योग अगले दिन तक बनेगा। इतने सारे योगों के साथ ये दिन आया है तो इस दिन का पूरा लाभ उठाना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अब 29 अक्टूबर का दिन, तो ये जो 29 अक्टूबर का दिन है शुक्रवार का दिन है। कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि सुबह तक, उसके बाद नवमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। पुष्य नक्षत्र रहेगा, शुभ नाम का योग है इस दिन और पुष्य नक्षत्र सुबह ग्यारह बजकर उनतालीस मिनट तक है। चंद्रमा अपनी राशि कर्क राशि में ही है, सूर्य तुला राशि में है और अभिजीत मुहूर्त है इस दिन का सुबह ग्यारह बजकर बयालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक। तो ये हो गई ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। अब जानेंगे ये दो दिन आपके लिए कैसे रहेंगे। लेकिन यहाँ 28 अक्टूबर का दिन सबसे अधिक महत्वपूर्ण दिन होने वाला है। एक तो ये संतान की दीर्घायु और सुखी जीवन के लिए व्रत किया जाता है इस दिन, अहोई अष्टमी का व्रत जिसको कहते हैं। ये व्रत करवा चौथ के चार दिन बाद और दीपावली से आठ दिन पहले किया जाता है हमेशा।
इस दिन अहोई अष्टमी पर इतने योग बने हुए हैं और ये योग इस व्रत को भी महत्वपूर्ण बना रहे हैं, क्योंकि ये सर्वार्थ सिद्धि योग है, रवि योग है, गुरु पुष्य योग है, अमृत सिद्धि योग है, चार चार योग इसी जगह पर बने हुए हैं। और पुष्य नक्षत्र तो सभी नक्षत्रों का राजा कहा जाता है, सम्राट कहा जाता है और इस योग में बहुत अधिक लाभ देखने को मिलते हैं। तो इस योग में जब आप व्रत करते हैं, जो माताएं बहनें व्रत करती हैं, उसका कई गुना ज़्यादा फल मिलता है। संतान के सुखी, संतान के समृद्धि जीवन का जो फल है वो इस दिन देखने को मिलेगा। इसके अलावा जब भी पुष्य नक्षत्र होता है और गुरु पुष्य नक्षत्र, ये इस वर्ष का दूसरा गुरु पुष्य नक्षत्र है। ये जो गुरु पुष्य नक्षत्र है ये साल में या तो एक बार बनता है या दो बार बनता है। और इस नक्षत्र में आप किसी भी चीज़ की खरीदारी करना चाहते हैं वो खरीदारी इस दिन करें। पॉलिसी ले सकते हैं, बॉन्ड ले सकते हैं, गाड़ी खरीद सकते हैं, एडमिशन ले सकते हैं, नौकरी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जो भी शुभ कार्य हैं गृह प्रवेश कर सकते हैं, इस दिन करें। जीवन में सुख समृद्धि लेकर आएगा ये दिन आपके लिए। तो इस दिन का लाभ आप जरूर उठाएं। धनतेरस से भी ज़्यादा शुभ दिन ये है आपके लिए खरीदारी करने के लिए। अब राशि की बात कर लेते हैं। राशिफल कैसा होगा तुला राशि के लोगों के लिए आज का दिन? तो कर्क राशि में चंद्रमा की उपस्थिति आपको थोड़ा उलझा हुआ जरूर महसूस करा सकती है। दसवें भाव में चंद्रमा है तो आपके दिमाग में कई चीजें हो सकती हैं। एक तो थोड़ी सी एकाग्रता की कमी रह सकती है जो आपके परिणाम में बाधा डाल दे। तो समझदारी इसी में होगी कि छोटी छोटी परेशानियों की तरफ आप ध्यान ना दें, क्योंकि सफलता आपको तभी मिलेगी। किसी भी चीज़ से हार ना माने, अपने लक्ष्य के प्रति बस प्रयास करना है, अपने कामों को समझा समझदारी पूर्वक करना है। और जब पूरा आप करते हैं काम को तो उससे आपको संतुष्टि मिलती है। इसीलिए बेकार की चीज़ों में पड़ने की बजाय अपने काम पर ध्यान दें, क्योंकि जब आप अपनी दृढ़ता से, कड़ी मेहनत से काम करते हैं तो उसका सकारात्मक परिणाम देखने को मिलता है। आप इस दिन सर्वोत्तम परिणाम पाने के लिए आपका जो समय, शाम का समय आपके लिए बहुत अच्छा है। कुछ महत्वपूर्ण कार्यों की रूपरेखा बनाने के लिए शाम का समय बहुत ही अनुकूल बना हुआ है। और ये जो दिन होगा, शादीशुदा लोग अपने गृहस्थ जीवन को लेकर बहुत ही खुश नजर आएंगे। जीवन साथी में उनका मन बसेगा, यानी बॉन्डिंग बहुत अच्छी होगी। बातें करेंगे आप एक दूसरे के साथ काफ़ी समय तक। और जो प्रेम जीवन से जुड़े हैं वो भी खुश नजर आएंगे। कुछ गिफ्ट वगैरह भी आप इस दिन कुछ खरीद सकते हैं। आपका कॉन्फिडेंस आपको आगे रखेगा, लोग आपकी तारीफ करेंगे। भाई बहनों के जीवन में आज खुशियां आने का दिन है। अगर आपके भाई बहन हैं तो उनके जीवन में आज खुशियां दस्तक देंगी किसी ना किसी तरीके से। और अकेले जो सिंगल लोग हैं उनके लिए भी खुशियां मिलने वाली हैं, दो गुनी खुशियां दस्तक देने वाली हैं उनके लिए। तो या तो लव पार्टनर का आगमन हो सकता है या जीवन साथी मिलने का आगमन हो सकता है।
आज ऑफिस में भी कोई आपको प्रपोज कर सकता है तो ऑफिस में भी ये बड़ा अच्छा दिन बना हुआ है आपके लिए। इस दिन आप अपने बच्चों के लिए कुछ खास योजनाएं बना सकते हैं और सुनिश्चित करें कि आप जो योजनाएं बना रहे हैं वो यथार्थवादी हों, जिनको असली जामा पहचान पहनाना मुमकिन हो, जिन पर काम किया जा सके। और आने वाली पीढ़ी इस तोहफे के लिए आपको हमेशा याद रखें, कुछ ऐसे काम आज आप करने वाले हैं। तो आज का दिन बड़ा सुकून वाला है, बहुत अच्छा है, इस दिन का पूरा लाभ उठा सकते हैं। अब 29 अक्टूबर की बात करते हैं। शुक्रवार का दिन है, माँ लक्ष्मी का ये दिन है। दोपहर तक, सुबह तक ही 12 बजे के आसपास तक पुष्य नक्षत्र रहेगा। आप इस दिन थोड़ा ध्यान रखें, अपने ऑफिस में किसी बात को लेकर आपके सहयोगियों से बहस हो सकती है, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। सावधानी से अगर काम करेंगे तो विवादों को भी टाल सकते हैं। बेहतर होगा कि आप किसी भी बात का अपने ऑफिस में बतंगड़ ना बनाएं, किसी भी बात को ज़्यादा ना खींचें, वो आपको ही नुकसान करेगी, मानसिक तौर पर तनाव देगी, तो इन चीज़ का ध्यान रखें। बाकी खान पान पर भी थोड़ा सा ध्यान रखना है। प्रेम संबंध के लिए अच्छा दिन है, संतान की शिक्षा के लिए बहुत अच्छा दिन है। आज आपका जीवन साथी को सम्मान की प्राप्ति हो सकती है, आज उनके लिए बड़ा अच्छा योग बना हुआ है। विवाहित दंपतियों के लिए ये दिन काफ़ी बेहतरीन है। घर परिवार में खुशियां आएंगी। जो अविवाहित लोग हैं उनके लिए विवाह के रिश्ते आएंगे, विवाह के तैयारियां शुरू आप कर सकते हैं। काम ज़्यादा रह सकता है और इस काम की वजह से शायद नींद भी आपको कम आए, ये भी स्थितियां रह सकती हैं। लेकिन इन दो दिनों का लाभ आप ज़रूर उठाएं, क्योंकि ऐसा दिन आपको नहीं मिलेगा। पुष्य नक्षत्र जो है शनि का नक्षत्र माना जाता है और शनि और गुरु दोनों इस दिन मार्ग स्थिति में मकर राशि में बैठे हैं। ये योग देखने लायक है कि जिस नक्षत्र के स्वामी शनि है वो नक्षत्र इस दिन है। इस दिन आप अगर दान पुण्य भी करेंगे तो वो भी आपको कई गुना लाभ की प्राप्ति कराएगा। ये सभी चीज़ें मान्य होती हैं, जब कुछ योग बनते हैं तो उनका प्रभाव होता है और उन योगों का प्रभाव पाने के लिए आपको इस दिन ऐसे कार्य जरूर करने चाहिए। जो भी शुभ कार्य है वो इस दिन करें, दान पुण्य भी इस दिन करें। सफ़ेद चीज़ का उपयोग करें, सफ़ेद चीज़ का उपयोग करना आपके लिए उत्तम रहेगा। तुला राशि के लोगों के लिए सफ़ेद रंग का कुछ आप पहन सकते हैं, इससे आपके अंदर सकारात्मक ऊर्जा रहेगी, एनर्जी आपके अंदर होगी। और अपने घर में धूप के आने का प्रबंध करें कि आपके घर में किसी तरीके से धूप आ सके, तो आपके लिए स्वास्थ्य के लिए भी ये समय अच्छी होगी। अगर घर में कोई मरीज है तब आपको ज़रूर ये करना चाहिए। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।